नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9 news और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। नरेंद्र मोदी ने तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ 9 जून को ले ली है, लेकिन BJP Muzaffarnagar सीट को बचाने में नाकामयाब रही। इस सीट पर BJP की तरफ से पूर्व केंद्रीय मंत्री sanjeev balyan को उम्मीदवार बनाया गया था, लेकिन उनको इस सीट पर हार मिली। सपा के उम्मीदवार हरेंद्र सिंह मलिक ने जीत दर्ज की। हरेंद्र ने BJP नेता बालियान को 24,672 वोटों से हरा दिया। अब sanjeev balyan ने अपनी हार को लेकर बड़ा बयान दिया है। पूर्व केंद्रीय मंत्री sanjeev balyan ने आज प्रेस वार्ता की। उन्होंने इस दौरान मुस्लिम ध्रुवीकरण, जातियों में बंटवारा और कम वोट परसेंटेज को हार का कारण बताया। अपने द्वारा 10 सालों में किए गए विकास कार्यों की जानकारी दी। sanjeev balyan ने शायराना अंदाज में कहा कि मेरा पानी उतरता देख किनारे पर घर मत बना लेना, मैं समंदर हूं, लौट कर आऊंगा। muzaffarnagar सीट पर हार के बाद पूर्व केंद्रीय मंत्री sanjeev balyan ने सोम के सवाल पर बोले कि जिन्होंने खुले तौर पर समाजवादी पार्टी को चुनाव लड़ाया है उन पर कार्रवाई होनी चाहिए। वह लोग आज भी बड़ी सरकारी सुविधा ले रहे हैं। पार्टी इस ओर ध्यान देकर कार्रवाई करे। muzaffarnagar सीट पर BJP उम्मीदवार sanjeev balyan और सपा के उम्मीदवार हरेंद्र सिंह मलिक के बीच काफी कड़ा मुकाबला देखा गया, लेकिन इस मुकाबले में सपा नेता बाजी मार गए। हरेंद्र ने भारी मतों से जीत दर्ज की। सपा नेता हरेंद्र सिंह मलिक को कुल 4,70,721 वोट मिले, तो वहीं BJP नेता sanjeev balyan को 4,46,049 वोट मिले। बसपा उम्मीदवार दारा सिंह प्रजापति को 1,43,707 वोट मिले। यूपी की 80 सीटों पर BJP को सबसे बड़ा तगड़ा झटका लगा है। इस चुनाव में BJP का नारा था कि यूपी की 80 में से 80 सीट हमारी हैं, यानी जीत को लेकर दावा किया गया था, लेकिन यूपी में BJP को निराशा हाथ लगी। यहीं BJP 33 सीटों पर सिमट गई, तो उसके सहयोगी दल आरएलडी 2 सीटों पर जीत दर्ज कर, तो वहीं अपना दल एस 1 सीट जीतने में कामयाब रही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए SPN9 news.